हाय एवरीवन, फिर से आपका नए और इंटरेस्टिंग वीडियो पे स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो कैसे बना सकते हैं वो भी शॉर्ट और सिंपल तरीके से मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूं, क्योंकि इसकी आपको ज़रूरत बहुत ही पड़ जाती होगी या फिर आपके आपको भी पड़ती होगी तो आपको नहीं, आपके दोस्तों को, भाई बहन या फिर किसी को भी ऑनलाइन फॉर्म भरने में इस फ़ोटो की, इस साइज़ की ज़रूरत, passport size photo की ज़रूरत पड़ती रहती होगी। तो आप डिटेल में मैं इसमें समझा दूंगा। तो ये वीडियो देखने के बाद आप हंड्रेड वन परसेंट आप पासपोर्ट साइज़ वो भी डिजिटल फ़ोटो भी अच्छी क्वालिटी में आप बना सकते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखें ताकि आपको अच्छे से प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप समझ में आ जाए। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी जिसका नाम है पासपोर्ट फ़ोटो मेकर। तो मैं आपको प्ले स्टोर पे लेके चलता हूं और आपको दिखा देता हूं किस तरीके का इसका लोगो है ताकि आपको फाइंड करने में इजी रहे। तो मैं ये प्ले स्टोर पे गया। प्ले स्टोर पे जाने के बाद दोस्तों आपको लिखना पड़ेगा पासपोर्ट फ़ोटो मेकर। तो मैंने ये लिख दिया है। इसको ऊपर से सेकंड रिजल्ट आएगा आपका। तो यहाँ पे आपका आइकन सही से देख लेना है क्योंकि बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस मिल जाएंगे जो आपका वर्क नहीं करेंगे। तो आपको सेकंड नंबर पे जो एप्लीकेशन आ रहा है वो उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि आप लोगों का टाइम वेस्ट हो, इसलिए मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो यहाँ पे सिंपली मैं ओपन कर लेता हूँ। आपको यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन दिखाई देगा। तो मैं इस पर यहाँ पे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों आपसे कुछ परमिशंस मांगेगा मांगेगा वो आपको परमिशन अलाउ कर देनी है। तो सिंपली मैं यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, न्यू फ़ोटोज़ और माई फ़ोटोज़। तो यहाँ पे न्यू फ़ोटोज़ पे क्लिक करेंगे। न्यू फ़ोटोज़ पे क्लिक करने करने के बाद दोस्तों चूँकि आप इंडिया के हैं तो आप इंडिया का पासपोर्ट साइज़ सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे कम रेजोल्यूशन वाला साइज़ सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हम चाहते हैं हमारा फ़ोटोज़ काफ़ी कम केबी में बने, यानी कि साइज़ उसका काफ़ी कम हो, तो इसलिए हम इसको 300 डीपीआई में सेलेक्ट करेंगे। तो इसमें 300 डीपीआई में सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे कुछ गाइडलाइन शो करता है, वो चाहे तो देख सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे नीचे की साइड में दो ऑप्शन मिलते हैं, एक कैमरा का एक गैलरी का। अगर आप चाहते हैं कि डायरेक्ट फ़ोटो लेना तो आप कैमरा को ओपन करके आप डायरेक्ट से फ़ोटो ले सकते हैं। अगर आपने पहले से फ़ोटो लेके रखा हुआ है तो आप सिंपली गैलरी पे क्लिक करेंगे। मैंने इस केस में पहले से एक फ़ोटो लेके रखा हुआ है तो मैं वो फ़ोटो ले लेता हूँ। जैसे कि, लेकिन दोस्तों और एक इम्पोर्टेंट बात बता दूँ, क्योंकि इसमें क्या होता है कि आपको बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको फ़ोटो क्रॉप करना पड़ता है, तो क्रॉप इसमें ईजिली नहीं हो पाता है। तो इसके लिए मैं आपको लास्ट में एक टिप्स दे दूंगा, उससे आप दो सेकंड में आप बैकग्राउंड अपना यानी कि फ़ोटो का बैकग्राउंड रिमूव कर पाएंगे और जो चाहे जैसा चाहे बैकग्राउंड आप लगा सकते हैं, वो भी इतना इजी है, तो सेकंड में आपका बैकग्राउंड इरेज हो जाएगा। तो पहले मैं ये बता देता हूँ किस तरीके से फ़ोटोज़ बनाना है, उसके बाद वो आपको लास्ट में थोड़ा बता दूंगा। तो सिंपली दोस्तों मैंने ये पहले से फ़ोटो क्रॉप करके रखा हुआ है, यानी कि इसका बैकग्राउंड रिमूव करके रखा हुआ है, तो मैंने ये सिलेक्ट कर लिया है। तो अब हम यहाँ पे स्टार्ट एडिटिंग पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट एडिटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मेक श्योर आपकी डाटा ऑफ होनी चाहिए, तब ये ऐड नहीं शो होंगे। तो मैं यहाँ पे अपनी डाटा ऑफ कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपका फ़ोटो तिरछा है तो वो इनकेस आप थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हैं, तिरछा है तो इस तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये बता रहा है आपको कैसे फ़ोटो सेलेक्ट करना है, तो आप अपने हिसाब से फ़ोटो सेलेक्ट कर लें, ज़रूरी नहीं कि ये जैसा बता रहा वैसा करना है। तो यहाँ पे सिंपली मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद मैं कर देता हूँ क्रॉप। क्रॉप करने के बाद दोस्तों आप देख पा रहे हो मेरा फ़ोटो क्रॉप हो गया है। अगर आपका फ़ोटो क्लियर नहीं है तो यहाँ पे कुछ सेटिंग्स आपको मिल जाती हैं, जैसे कि ब्राइटनेस, कंट्रास्ट, तो आप ये सेटिंग्स भी यूज कर सकते हैं ताकि आपका फ़ोटो बेटर लगने लगे। तो यहाँ पे मैंने ये कर दिया है, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें। फिर इसके बाद मैं करूँगा नेक्स्ट। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे दोनों ऑप्शन अच्छे से हो गए हैं, मतलब क्लियर हो गए हैं। तो यहाँ पे अब, अब मैं सेव कर लेता हूँ। अगर चेंज बैकग्राउंड पे करेंगे तो आप यहाँ से अपने कलर भी चेंज कर सकते हैं, जैसा चाहें आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैं यहाँ पे ब्लू कलर रखना चाहूँगा, तो यहाँ पे ब्लू कलर आपको ये फुल में दिखाई दे रहा है, लेकिन आप जब इसे सेव करेंगे तो आपका सिर्फ फ़ोटो मतलब जैसा बैकग्राउंड फ़ोटोज़ में मिलता है वैसा मिल जाएगा। तो मैंने किया है सेव, तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इस तरीके का कुछ आपका बैकग्राउंड दिखने वाला है। तो मैं यहाँ पे डन कर देता हूँ। डन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सेव का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पे मैं सेव करता हूँ। सेव करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कितने साइज़ में चाहे, अब यहाँ से अगर आप आउटलाइन यानी कि बॉर्डर लगाना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो मैं आपको बॉर्डर भी लगा के दिखा देता हूँ। ऐड आउटलाइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आप जैसी चाहे आउटलाइन आप लगा सकते हैं, ब्लैक में, ब्लू में, या फिर जैसी चाहे। मैं यहाँ पे रेड में लगाऊंगा। और ये आपकी थिकनेस है, जैसी चाहे जितनी चाहे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। मैं थोड़ी सी कम रखूँगा, रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप बॉर्डर लगा सकते हैं। तो सिंपली मैंने ये बॉर्डर लगा दिया है। अब इसमें हमारा एक और चीज़ बची है नाम की, तो सिंपली यहाँ पे हम अपना नाम भी दे देते हैं। तो यहाँ पे आप अपना नाम दे सकते हैं, तो मैं अंतर नाम दे देता हूँ। तो मैंने ये अपना नाम इंटर कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे आपको नीचे में फ़ाइल साइज़ मिलता है, तो आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ फ़ोटो सेव कर सकते हैं। बीस के बी, तीस के बी, पैंतालीस के बी, जितना चाहे अपने हिसाब से सेव कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थर्टी फाइव का करना चाहूँगा, तो मैं यहाँ पे थर्टी फाइव का कर दिया। यहाँ पे कर देता हूँ सेव। सेव करने के बाद दोस्तों आपको ये फिर से ऐड दिख सकता है, तो इसको आप स्किप कर दें।
तो ये मैं कर देता हूँ स्किप। स्किप करने के बाद दोस्तों आपका लास्ट ऑप्शन बचा है, जो कि आपको यहाँ पे बहुत सारे फ़ोटोज़ में आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ या फिर आपकी जिस तारीख को आपने फ़ोटो लिया है वो आपको डेट लिखनी पड़ती है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे फॉर्म है जिनमें आपका बहुत ज़्यादा ओल्ड फ़ोटो नहीं चलता है, तो इसलिए आपको यहाँ पे डेट और आपका नाम मेंशन करना पड़ता है। तो मैं वो आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप जाएंगे ऐड टेक्स्ट में। ऐड टेक्स्ट में जाने के बाद आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये आपको लिख के आ रहा हो उस पर क्लिक किया तो यहाँ पे सिंपली आप अपना नाम डाल लेंगे, जैसा कि मैं अभी आपको डाल के दिखा देता हूँ। मैं अपना नाम डाल लेता हूँ यहाँ पे आदर्श। तो मैंने अपना नाम डाल दिया है। तो यहाँ पे आप अपना नाम डालेंगे। नाम डालने के बाद दोस्तों सिंपली आप यहाँ पे आप देख पा रहे हो जैसा कि मैं डाल रहा हूँ वैसा यहाँ पे आ रहा है। इसके बाद आप नीचे की तरफ इस जो डेट का फॉर्मेट है अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो डिफ़ॉल्ट भी आ जाता है। तो मैं आपको चेंज करके दिखा देता हूँ। तो मैं चाहता हूँ सितंबर बीच में आए, तो मैं यहाँ पे सितंबर को यहाँ से हटा देता हूँ और आपको सितंबर बीच में लिख देता हूँ। जैसा कि मैं अभी यहाँ पे सॉरी यहाँ पे ले आया, तो यहाँ पे 2000 बीच में किया है। चाहे तो आप पूरा लिख सकते हैं, मैं थोड़ा जल्दी के चक्कर में यहाँ पे कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप ये बीच में स्लैश लगाएंगे, सॉरी स्लैश नहीं डैश लगाएंगे। यहाँ पे मैं अब टाइप कर लेता हूँ सितंबर एस सी पी, मैं सिर्फ S C P sorry S C P लिखूँगा। चाहे तो आप पूरा लिख सकते हैं, लेकिन मैं इतना शॉर्ट में लिखूँ लिखना चाहूँगा, तो आप अपने हिसाब से लिख लें। तो मैंने ये लिख दिया है। अब इसका थोड़ा अलाइनमेंट भी सेट कर देते हैं ताकि हमारा देखने में थोड़ा सा अच्छा लगे। तो अभी आप देख पा रहे हो काफ़ी अच्छा लगने लग गया है। तो अब इसको यहाँ पे आप इस जो लोगो है इसकी यहाँ पे यहाँ पे सेट कर सकते हैं। थोड़ा आपको कस्टम भी करना पड़ेगा, तो ये कस्टम कर दिया मैंने। अब इसकी ब्रेड्थ को आप थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे क्योंकि ये अभी थोड़ा सा कम है, तो इंक्रीज कर देंगे इसको। तो मैंने ये कर दिया थोड़ा सा इंक्रीज, और ये इंक्रीज कर दिया दोस्तों। आप अपने हिसाब से कर सकते हैं क्योंकि मैं ज़्यादा अच्छे से नहीं करूँगा क्योंकि मैं वीडियो को लंबा नहीं करना चाहता हूँ। तो आप अपने हिसाब से काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे ये भी आप कर सकते हैं, विड्थ भी आपकी दस है तो आप इसको भी आप थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। और कम ज़्यादा करने के बाद में आप बढ़िया से इसको सेट कर लें। और इसके आप फॉन्ट का कलर भी चेंज कर सकते हैं, जो अपना टेक्स्ट है उसका भी कलर चेंज कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। क्योंकि अगर आप चाहते हैं उसका फ़ॉन्ट का कलर चेंज तो वो भी आप कर सकते हैं। तो मैं सिंपली तो अब ठीक लग रहा है। अब आप इसका मैं फ़ॉन्ट का कलर आपको चेंज करना बता देता हूँ। तो आप यहाँ पे जैसा चाहें वैसा रख सकते हैं। मैं यहाँ पे आप जस्ट एग्जांपल के तौर पे दिखा रहा हूँ। ये मैंने फ़ॉन्ट का कलर चेंज कर दिया है। इसके अगर आप चाहें इसके फ़ॉन्ट का बैकग्राउंड का भी कलर चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ब्लू कर देता हूँ। तो मैंने ये ब्लू कर दिया है। तो ये आप सिंपली ऐसे देख पा रहे होंगे। तो ये इस तरीके से आप चेंज कर सकते हैं। अभी आपका कंप्लीट फ़ोटो बन गया है। तो आप अब इसको सेव कर लेंगे। अगर आप ये सेव सेव कर लेते हैं, सेव करने के बाद दोस्तों आपका ये फ़ोटो है, यहाँ पे फिर से साइज़ माँगता है। आप यहाँ पे भी साइज़ को अपने हिसाब से रिक्वायरमेंट के हिसाब से दे सकते हैं। मैं आपको 45 में कर लेता हूँ सेव। तो मैंने ये कर दिया सेव। अब आपका ये फ़ोटो बिल्कुल रेडी है। अब आप इसको कहीं भी या जैसे भी आप प्रिंट करवाना चाहते हैं या फिर किसी भी ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स या फॉर्म में सबमिट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप सीधा उस आप उस फॉर्म में सबमिट कर पाएंगे। तो इसके लिए यहाँ से शेयर उस पर फ़ोटोज़ में जाएंगे। तो इस फ़ोटो में जाने के बाद इस पे जाएंगे और यहाँ पे आपको शेयर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आप अपने व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हैं, फेसबुक पे शेयर कर सकते हैं, जहाँ चाहे वहाँ शेयर कर सकते हैं। किसी को भेजना हो या फिर फ़ोटो देना हो तो इस तरीके से आप अपना फ़ोटो दे पाएंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी हुई जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपका कोई सुझाव या फिर कन्फ्यूजन है तो comment करके पूछ सकते हैं। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह की मैं बेहतरीन टिप्स एंड ट्रिक्स वाली जानकारी आपके लिए लाता रहता हूँ। तो मिलता हूँ किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।